कोई भी घड़ी का स्ट्रैप का साइज़ अगर आपको जानना है, बहुत आसान तरीका है। रूलर को एग्जैक्टली स्टार्ट एंड में रखिए और यहाँ पे देखिए, ये जैसे हर लाइन वन एम mm है, ये टेन एम mm हो गया, ये ट्वेंटी एम mm हो गया, एग्जैक्टली टू सेंटीमीटर हो गया। टू सेंटीमीटर के बाद में भी आप देखेंगे दो लाइन और भर रहा है, मतलब ये ट्वेंटी टू एम एम साइज़ हो गई। ये वाला पट्टे में एक और इंस्टेंस के लिए देखिए, जहाँ यहाँ से मैं हाथ रख रहा हूँ ताकि बाहर बैलेंस ना हो, और यहाँ पे देख रहा हूँ तो ये ट्वेंटी के अंदर में है, दो लाइन एक्स्ट्रा बच रही है, तो ये एटीन एम एम हो गया साइज। जैसे यहाँ पे अभी ये साइज लिखा हुआ है ट्वेंटी टू, ये डबल चेक करना है कैसे ये ट्वेंटी टू है क्या नहीं। यहाँ देखिए ये ट्वेंटी टू लिखा हुआ है, तो उसको चेक करने का यहाँ वापस तरीका है, ये ट्वेंटी के बाद में आ रहा है, देखिए दो लाइन और बढ़ रहा है, ट्वेंटी के बाद में दो लाइन बढ़ रहा है, ये ट्वेंटी टू एम एम साइज है, जो यहाँ पे भी लिखा है वो सही सेम साइज है। जैसे कि सेम इसमें भी आप देखेंगे तो शायद लिखा हो ब्रांड का, यहाँ देखिए मैं आपको जो एटीन बताया था यहाँ पे भी एटीन लिखा हुआ रहता है, तो वो भी एक आसान तरीका रहता है स्ट्रैप का साइज जानने के लिए, इसमें लिखा हुआ नहीं है। फिर अभी ये स्ट्रैप देखिए, इसका अगर मेरे को साइज जानना है तो ये साइज ये देखिए ट्वेंटी के आर पार एग्जैक्टली हो रहा है, ये ट्वेंटी एम एम का स्ट्रैप है। यहाँ पे भी कहीं देखिए ट्वेंटी एम एम लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं ट्वेंटी एम एम दिख रहा है यहाँ पे। अभी ये स्ट्रैप का भी बता दिया। अभी इस केस में अगर आपको स्ट्रैप का साइज जानना है तो आप ऐसा रखिए, ये देखिए ट्वेंटी के लाइन पे वो खत्म हो रहा है, यहाँ पे मैंने स्टार्ट में पिन पॉइंट किया ट्वेंटी के लाइन में खत्म हो रहा है, मतलब ये स्ट्रैप का साइज ट्वेंटी एम एम है। अब इस केस में अगर आपको स्ट्रैप का साइज जानना है तो ये देखिए यहाँ पे ये ट्वेंटी से पहले खत्म हो रहा है, ये नाइनटीन एम एम एग्जैक्टली हो रहा है।